Assalamalikum friends, मैं हूं NAZIA and welcome to zaika mazedaar. आज बनाइए बहुत ही मज़ेदार सी क्रिस्पी सी विंटर स्पेशल fish fry की रेसिपी। बहुत ही आसान है इसको बनाना और बहुत ही मज़ेदार ये बनती है। चलिए आसान सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पे मैंने ली है 600 ग्राम से करीब बोनलेस फ़िश। आप चाहें तो काट वाली मछली ले सकते हैं, जो भी मछली आपको पसंद हो उसको आप स्लाइसेस में कटवा लीजिए। और मछली को आप जिस तरीके से धोते हैं आप इसको धो लीजिए। मैंने इसको सिरके और नमक से वॉश कर लिया था। आप चाहें तो आटे से या फिर हल्दी और नींबू के रस से भी इसको वॉश कर सकते हैं। अब इसको मैरिनेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे हम नींबू का रस। ये एक नींबू का रस है, तकरीबन 1 से 1.5 टेबलस्पून के करीब। साथ में इसमें नमक जाएगा टेस्ट के हिसाब से, मैंने 1 टीस्पून डाला है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ मैं इसमें। लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है मैंने इसमें 2 टीस्पून। सारी चीज़ों को मछली पे अच्छे से हम कोट कर देंगे। ये फ़र्स्ट मैरिनेशन है मछली का। इसको जो है आप कम से कम 1 से 2 घंटे ज़रूर मैरिनेट करिए। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो इसको ओवरनाइट भी आप मैरिनेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 2 घंटे के लिए मैरिनेट करा था और 2 घंटे बाद अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है मछली। तो अब इसके अंदर बाकी की चीज़ें डाल देते हैं। तो इसमें डाल रही हूँ मैं 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, साथ में डालेंगे इसके अंदर 1 टीस्पून ही धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें Zeera powder, 1 चम्मच आएगा इसमें चाट मसाला पाउडर, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा मछली में। आधा चम्मच मैंने यहाँ पे अजवाइन ली है। अजवाइन को हाथों के बीच में क्रश करके डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत अच्छे से निकल के आएगा। और साथ में इसमें मेथी भी जाएगी, तो ये 1 टीस्पून मैंने सूखी मेथी ली है, इसको भी हाथों में क्रश करके डाल देंगे। आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें गरम मसाला पाउडर, साथ में डाल रही हूँ मैं इसमें 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। और अब इसमें डाला है मैंने कॉर्नफ्लावर, ये मैंने डाल दिया है 3 टेबलस्पून। आप चाहें तो इसकी जगह मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में मछली को और मज़ेदार फ्लेवर देने के लिए इसमें डालेंगे बेसन। बेसन भी मैंने यहाँ पे 3 टेबलस्पून ही इसमें शामिल करा है। इन सारे मसालों को मछली पे अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि जो हमने पहला मैरिनेशन किया था उसमें नींबू डाला था और मछली ख़ुद भी अपना पानी थोड़ा बहुत रिलीज़ करती है। तो अगर आपको ज़रूरत लगी तभी इसमें पानी का छींटा डालिएगा। अगर आपको लगता है कि बहुत सूखा मसाला लग रहा है और मछली पे अच्छे से कोट नहीं हो पा रहा है। अदरवाइज़ मछली का जो पानी होगा और नींबू का रस जो है उसी से जो है ये बेसन और जो हमने कॉर्नफ्लावर डाला है वो अच्छे से मछली पे कोट हो जाएगा। ये देखिए मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है और सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मछली पे कोट हो चुकी हैं। इसको मैं 1 घंटा और मैरिनेट करने रख रही हूँ, उसके बाद इसको हम फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसको आधा घंटा ही मैरिनेट कर सकते हैं, मगर आपको पता है मैरिनेशन का टाइम जितना ज़्यादा होता है मछली का फ्लेवर या कोई भी चीज़ का फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। अब 1 घंटे बाद मैं मछली को फ्राई कर रही हूँ। इसको शैलो फ्राई कर लेंगे। तो तेल जो है ना बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। आपकी कोई भी लकड़ी की आप कोई भी स्टिक इसमें डाल के देखिए, हल्के हल्के बबल्स आना शुरू होंगे। इसका मतलब है तेल बिल्कुल परफेक्ट गर्म हो चुका है। आप फ्लेम को लो कर दीजिए और हल्के हाथ से आप मछली के पीसेस में डाल दीजिए। बस इतने डालिएगा जितने की पैन में आ जाएँ। बहुत ज़्यादा इसको ओवर क्राउड मत कीजिएगा, क्योंकि जो है फिर मछली आपस में टकराएगी, पलटने में थोड़ी सी परेशानी हो जाएगी।
तो जो बिगनर्स हैं उनके लिए टिप बहुत अच्छी है कि पैन या कढ़ाई जो भी है आप उसको जो है ओवर क्राउड मत कीजिएगा और इसको 3 से 4 मिनट इसको टच मत कीजिएगा, मीडियम फ्लेम पे पकने दीजिएगा ताकि कोटिंग इसकी फर्म हो जाए। और इसको 3 से 4 मिनट देखिए बाद मैंने इसको पलटा तो देखिए कोटिंग बिल्कुल इस पर चिपकी हुई है, बिल्कुल भी नहीं हटी है और मछली जो है ना अच्छे से फ्राई हो रही है। मछली को मुस्तकिल दोनों तरफ से मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। 7 से 8 मिनट में एक बैच मछली का पूरा फ्राई हो जाएगा। अगर आप लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो मछली ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब करेगी और उसके टूटने के चांसेस हो जाएंगे। और फ्लेम अगर हाई होगी तो मछली की कोटिंग ऊपर से बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगी, जल जाएगी और मछली अंदर से कच्ची भी रह जाएगी फिर। तो हर 2 से 3 मिनट बाद आप इसके साइड्स चेंज करिए और उसके बाद आखिर के 2 मिनट जो है ना आपने फ्लेम को हाई कर देना है और हाई फ्लेम पे आप मछली को बस 1-1 मिनट हर साइड पे आप कुक कर लीजिए। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा और जो तेल होगा ना, एक्सेस ऑयल जो होगा ना, वो नहीं एब्जॉर्ब करेगी मछली बिल्कुल भी। ऑलमोस्ट 7 से 8 मिनट हो चुके हैं और मछली बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो इसको मैं निकाल लूँगी एक एक करके पीस एक छन्नी में करके, ताकि इसका सारा एक्सेस ऑयल जो है ना वो निकल जाए। और इसके बाद जो रिमेनिंग पीसेस बचे हैं मछली के उसको भी मैं फ्राई कर लूँगी इसी तरीके से। अच्छा, क्योंकि हमने गैस को अभी हाई फ्लेम पे करा था आखिर के 2 मिनट मछली को कुक करने के लिए, तो तेल का टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है। तो आप इस पॉइंट पे जो है ना 2 मिनट के लिए गैस बंद कर दीजिएगा और 2 मिनट बाद दोबारा से फ्लेम को मीडियम पे ऑन कर लीजिएगा और इसको जो है ना दोनों तरफ अच्छे से कलर आने तक इसको आप फ्राई कर लीजिए 7 से 8 मिनट। तो सारी मछलियों के पीसेस फ्राई हो चुके हैं, तो चलिए इसको डिश आउट कर लेते हैं। बहुत ही अमेजिंग और क्रिस्पी ये फ़िश फ्राई बन के तैयार हुई है। इसकी कोटिंग बिल्कुल भी नहीं उतरी जैसे कि आप देख रहे हैं। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। और अगर वीडियो रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।